नमस्काल आद आप बुड इवनिंग चस्ट्रेकाल दोस्तों मैं हूं मनमींदर और मेरी चैनल पर आप सबी लोगों का बहुत स्वागत है मैं सभी का खेर मगदम करती हूं और दोस्तों कातिल कोई कितना भी अपने आपको शातिर समझे लेकिन वो उतना शातिर नहीं होता जितनी की पोलिस होती है वो मौके पे कोई ना कोई सुराग जरूर शोड़ देता है और कई बार ऐसा भी होता है दोस्तों कि सुराग जो होता है न वो कातिल के पास ही रखा मिलता है पोलिस को आज की क्राइम की कहानी जो है कुछ इस तरीके से है और कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी आप से गुजारिश है कि अगर आप मुझसे पहली बार मिल रहे हैं मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिजे ताकि आपको मेरे जो और अपनी कीमती राय जरूर दीजेगा तो दोस्तों होता क्या है आज की कहानी में 17 जन्वरी की राख गाजयवार्थ पुलिस को ये खबर मिलती है कि इंडस्ट्रियर एरिया जीटी रोड के किनारे एक युफ्ती लहुलवान हलत में मिली है जिसे होस्पिटल लेके जाये ज ही चुकी होती है और पुलिस को ये लगा कि किसी वहान की चपेट में आ गई है और इसकी मयक्य मोत हो गéma लेकिन जब श्विप्ती की शिनाकत की गई तो ये पता चला कि वह गज़ेवत की रहने लिए उसके पति का नाम अम्रत है शिनाकत के बाद शव को पोस्माठम के लिए बेजा गया शुरुवात में जो इस श्विप्ति के पती हैं अम्रत उनको भी ये लगता है कि ये उनकी पत्नी की जो मौत हुई है वो एक्सिडेंट में हुई है इधर पुलिस जाज में जुट से तो उति की मौत गलत दबा करके दमगुटने से हुई है और की पुलिस के पास एक तो है उसका SMITH संब बहुत सारे मुख्विर काम करते हैं उनके लिए तो उस सिस्टम को जब उन्होंने अक्टिव किया तो ये पतरुप के ही गायों की है और चरनिवस के नाम की एक शक्स के साथ उसके रिलेशन हैं और ये उप्ती चरन्जिंग के साथ अक्सर बाहर आती जाती थी कि दोनों के इन अश्ननिार्षतों का लिए प्रिजन और करिवार के परिपार यानि कि दोनों परिवारों इस पता था पुलिस को इलेक्ट्रोनिक सर्विलांस ये भी उनका एक सिस्टम है जब उसका यूज करा उनोंने तो उसके जरीए पता चलता है कि वाड़दात के दिन चरन सिंग युथी के साथ गाज़ेबाद के एक होटल में ठहरे थे और कमरे से निकलने के बाद चरन सिंग और उनके बेटे रोहित ने युथी को अपनी वैगरार में बिठा लिया दोनों ने मिल करके युथी का गलत दवाया पर उसकी हत्या करती है अब जब कोई भी वैगति किसी की हत्या करता है तो सबसे पहले उसको ठिकाने लगाने का काम होता है अब इन्होंने दिम चरन सिंग मौके से फरार हो जाता है और चरन सिंग का जो बेटा होता है रोहित वो मकाई वारदार पर अपने दोस्त को बुला लेता है और उन्होंने जैसा कि प्लान क्या होता है दोनों वहां से गुजर रहे एक ट्रॉला को रोकते हैं और ड्राइवर को कार में बिढ़ा करके जबर्दस्ती ये कलवाते हैं कि ट्रॉली से महिला का एक्षिरेंट हुआ है और उन्होंने इसके एक वीडियो भी बना ली हे दोस्तों आजकल हर क्राइम में ये सोचल मीडिया सोचल प्लैटफ़र्म और ये वीडियो यह बहुत प्सक्राइब ह अब अगर वीडियो बनाई है तो उसको डदाने के लिए उसको Social Media पे डाल देंगे यह कहा करकि वीडियो बनाई होगी क्यूंकि पुलिस उसको ताकी एक accident माने, इस हत्या के case में पुलिश ने महिला के प्रेमी चरान सिंग और इसके बेटी Rohit और रोमेड के दोसत संदीप को arrest किया और उनके कभजे से जो भी चीजें इस हत्या में यूस किया ही जैसे कि वैगनार कार और उसको भी उन्हों अपने गजे में मले लिया और जब इन लोगों से पूछतास होती है लोगों को किया चरण सिंग के युवति के साथ पिछले साथ साल से रिलेशन ते दोनों रिलेशन शिप्स पे थे और कुछ दिनों से युवति चरण सिंग से एक मकान की दिवान कर रही थी, लगातार उसे प्रेशर बना रही थी, लेकिन जब ये बात चरन के बेटे रोहित को बदा चली तो उसने अपने बाप को बिल्कुल साफ-साफ कह करके धमका दिया इक तरह से, कि वो या तो इस युपति का इलाज करे, या फिर वो किसी दिन च थोड़ेगा नहीं, तो ये चरन के लिए एक अलार्मिंग नोट था, इसी के बाद बाप बेटे ने युपति की हत्या की, राज साजी स्रची, और जैसा कि उन्होंने प्लैनिंग की हुई थी, युपति को चरन ने फोन करके गाजियावाद होटल में बुलाया, 17 जन्वरी यानि कि ये पिछले अप्ति की बात है, 17 जन्वरी 2023 दुपएर के समय इंडस्री एरिया की होटेल में जाते हैं, जहां चरन सिग ने युपति को अपने कॉन्विडेंस में लिया, और बकादा उसने उसके सेक्स भी किया, और उसका बेटा बाहर होटल के असपास अपनी बै प्लाइनिंग कर दा होगा कि के से आज क्या करना है, और जब थोड़ी सी शाम धली, पने 8 बजे का समय हुआ है, तो चरन अपनी प्रेमी का क्लिए करके होटल से बाहर निकला, काफी ठंड थी, उतर भारत वे समय काफी ठंड पड़ रही है, और दिल्ली, गाजेवाद, NCR क जो इलाके हैं, काफी कोरा चल रहा है, ठंड काफी है, तो बाहर अंदेरा हो चुका था, दोनों ने युपति को कार में मिठा लिया, उसे जड़ा भी पता नहीं था कि उसके साथ अगले कुछ पलों में क्या होने वाला है, और दोनों ने मिल करके, बाप बेटे ने मिल करक युपति की हत्या कर दी, और शब को धर्म काटे की पास अंदेरी की जगा में फैक दिया, जहाँ पर काफी अंदेरा था, अब चरन जो में युपति का प्रेमी है, मौके से चल ला गया और रोहित ने अपने दोस संदीब को बला लिया, रोहित ने जब पुलिस ने रोले को रोक लिया था, कि तू एक्सिलेंट करके आया है, और अपने साधिस संदीब की मदद से उसे अपनी गाड़ी में बठा करके, डारा धमका करके, यह कहते हुए उसकी वीडियो बना ली कि उसने ही एक्सिलेंट किया है, और गाड़ी के मालिक को भी यह जकीन दिला कि उसकी गाड़ी से एक्सिलेंट हुआ है, अब यह जो उन्होंने प्लॉट अपना बनाया, यह चिप नहीं सका, मैंने शुरात में ही कहा था, और यह एक क्राइम की जो कहानिया होती है, उसमें एक बात कही जाती है कि लाग कोशिश कर ले, क्रिम डल, कातिल, लेकिन वो अ अपना जो कतल होता है, वो छिपा नहीं पाता है, तो इस मामले में, चुकि उस युपती का गला दबा करके हत्या की गई थी, तो जब पोस्माडम की रिपोर्ट आई, उस समय यह बात साफ हो गई, कि इसका एक्सिदेंट नहीं हुआ है, इससे पहले उसका गला दबाया ग और उसके दोस्त संदीब को अपनी हिरासत में लेती है, अपने तरीकी से पूछती है, उसके बाद यह बात साफ हो जाती है, तो दोस्तों, जैसा कि मैं कुशिश करती हूं हर दिन आपको एक क्राइम की कहानी सुनाओं, तो आज का कंटेंड आपको कैसा लगा, कुछ लोग मेरे कमेंड बक्स में यह भी कहते हैं कि मैं क्राइम की बातें करती हूं, तो मेरा जो दिमाग है, वो क्राइम की बातें कैसे सोच लेता है, तो मैं उन लोगों से यह कहना चाहती हूं कि यह जो क्राइम की कहानिया मैं आपसे शेयर करती हूं न, यह मेरी दिमाग क्यों बस ही होती है यह सच्ची कहानी होती है पुलिस की रिपोर्ट्स जब सामने आती हैं तो सारी सच्चाई कोई भी जान सकता है और मेरे दिमाग में कोई भी क्राइम पकता नहीं है क्राइम होता है और आपके सामने लखिए एक बार फिर कहूंगी कि अपनों का जरूर ख्यार लखिए क्योंकि वो आपके बहुत अपने हैं फिला लितना ही दोस्तों जैहिन जै भारत